जय श्री राम प्यारे मित्रों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल shreegurucharan पर। दोस्तों, आज का राशिफल कार्यक्रम में मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज है 27 March 2021, दिन शनिवार है। यह दैनिक राशिफल चंद्रग्रह की गणना पर आधारित है। राशिफल निकालते समय पंचांग की गणना और सटीक खगोलीय विश्लेषण किया जाता है। हमारे इस दैनिक राशिफल में सभी 12 राशियों का भविष्यफल बताया जाता है। इस राशिफल के कार्यक्रम को देखकर आप अपनी दैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। इस राशिफल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं का भविष्यफल होता है। मित्रों, यदि आप अपनी कुंडली का फ्री में विश्लेषण करवाकर अपनी समस्या का समाधान पाना चाहते हैं तो आप अपना जन्म डिटेल्स कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अपनी समस्या का समाधान पाएं। आज का सुविचार, जब भी आपके मन में निराशा के बादल घुमड़ने लगे तो अपने मन में आशा तथा उत्साह पैदा करने वाले विचार लाएं। जैसे खेत में फसल के साथ खरपतवार भी उग जाती है पर उसे उखाड़ कर फेंक दिया जाता है, ऐसा ही बर्ताव आप निराशा के साथ करें। जी हाँ दोस्तों, इन्हीं विचारों के साथ सबसे पहले मेरी तरफ से जिनका आज बर्थडे है या एनिवर्सरी है उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। विक्रमी संवत 2077 मास फाल्गुन पक्ष शुक्ल पक्ष, तिथि चतुर्दशी, वार शनिवार, नक्षत्र है पूर्वा फाल्गुनी और योग बन रहा है गंड। राहु काल का समय सुबह नौ बजकर बाईस मिनट से सुबह के दस बजकर चौवन मिनट तक और इस काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है, इस बात का आप बहुत ध्यान रखें। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर को बारह बजकर दो मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक। दिशाशूल पूर्व की तरफ है। यदि आप किसी कारणवश इस दिशा में यात्रा कर रहे हैं तो तिल खाकर घर से जाएं, लाभकारी होगा। चलिए दोस्तों, आज का राशिफल जान लेते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप अपने इष्ट देव या इष्ट देवी का नाम कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। तो चलिए अब जान लेते हैं आज का राशिफल। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज आपकी किसी से कोई महत्वपूर्ण बातचीत होने के आसार हैं। टकराव की स्थिति बन सकती है या साधारण बातचीत भी हो सकती है, लेकिन यह जो भी हो इससे आपको सोचने के लिए काफ़ी कुछ मिलेगा और आप पूरे दिन में इसी में व्यस्त रहेंगे। आज आपको अपने खर्चों का ध्यान रखना होगा और उन पर पैनी निगाह रखनी होगी।
क्योंकि यह छोटे-छोटे खर्चे आगे जाकर विराट रूप धारण कर लेते हैं। हालांकि आपकी व्यक्तिगत ज़रूरतें कम हैं, पर फिर भी आपको अपने खर्चों का काबू रखना होगा ताकि भविष्य में धन की समस्या ना उत्पन्न हो। आपको कुछ अन्य कार्यों के बारे में सोचना चाहिए ताकि आपकी आय बढ़ सके। नई शुरुआत सभी मोर्चों पर संकेत दे रही है। आप एक दूसरे को प्यार करने के लिए अपनी प्रतिज्ञा को नवीनीकृत करेंगे या आप ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जिससे आपके जीवन में एक नए अध्याय की शुरुआत होगी। आपकी सेहत बेहतरीन अवस्था में रहेगी। कोई वेलनेस संगीत सुने या अच्छी सेहत की फीलिंग को बनाए रखने के लिए घर पर ही एरोमा थेरेपी की योजना बनाएं। घर का कोई सदस्य छोटी-मोटी बीमारी से पीड़ित हो सकता है और आपको उसकी देखभाल करनी होगी। आज आपका भाग्य अंक एक होगा, शुभ रंग सिंदूरी होगा और आज आप गाय और काले कुत्ते को रोटी खिलाएं, आपके लिए लाभकारी होगा। वृष राशि। वृष राशि के जातकों का दिन आज अच्छा रहेगा। आज आप अपनी निजी समस्याओं और अपनी असुरक्षाओं से घिरे होने के कारण स्पष्ट नहीं सोच पाएंगे। इसीलिए आज किसी नए काम को हाथ में लेने या नई साझेदारी के लिए उपयुक्त समय नहीं है। आपके आज के फैसले गलत हो सकते हैं, इसीलिए भविष्य के कार्यक्रमों की योजना आज बनाना सही नहीं है। आज पेशेवरों में नई ऊर्जा का संचार हो सकता है। यह किसी भी परियोजना को शुरू करने के लिए अच्छा दिन है। सहकर्मी आपके मददगार साबित होंगे और आप एक टीम के नेता की भूमिका अच्छी तरह से निभा पाएंगे। आपका रुख अपनी लव लाइफ के प्रति काफी नरम है, फिर भी आपको कई बार ऐसी स्थितियों का सामना करना पड़ जाता है जहां लोगों की बातें और भावनाएं आपको सच्ची नहीं लगती। आप ऐसे लोगों से बहुत प्रभावित नहीं होंगे। ऐसे लोगों से आपको सच्चे प्यार की उम्मीद करनी भी नहीं चाहिए, लेकिन वे आपके अच्छे दोस्त जरूर बन सकते हैं। आपको अच्छी जीवन शैली तो पसंद है, लेकिन आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखते। अगर आप पूर्ण रूप से स्वस्थ नहीं हैं तो अच्छी जीवन शैली का आनंद नहीं ले पाएंगे। आपको धीरे-धीरे स्वास्थ्य संबंधी सब चीज़ों में रुचि उत्पन्न होगी और आप ऐसे लोगों से काफ़ी प्रभावित होंगे जो फिट रहने के लिए काफ़ी मेहनत करते हैं। धीरे-धीरे यह आपके भी जीवन का हिस्सा बन जाएगा। आज आपका भाग्य अंक छह होगा, शुभ रंग आसमानी होगा और आज आप सुंदरकांड का पाठ करें, लाभकारी होगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों का दिन आज अच्छा रहेगा। हर कहीं आप लोगों के आकर्षण का केंद्र बनेंगे और आप अपनी छाप छोड़ेंगे। बिजनेस बैठकों में आपके मुताबिक निर्णय होंगे। अगर स्थितियां आपके पक्ष में नहीं भी दिख रही तब भी आप उन्हें अपने पक्ष में कर लेंगे और अपनी बातें मनवाने में कामयाब रहेंगे।
आप ईमानदार और मेहनती हैं, पर आज सफलता आपकी पहुंच से दूर हो सकती है। कुछ मामूली गलतियां आपको परेशान कर सकती हैं। आप अपने कार्यस्थल पर किसी भी विवाद से बचें। आज का दिन अपने दोस्तों के साथ आराम करने के लिए काफ़ी ठीक रहेगा। इसके लिए यदि संभव हो तो आप एक दिन का अवकाश भी ले सकते हैं। अपने प्यार को एक आरामदायक अनुभव से रूबरू कराएं। अपने प्यार को महसूस कराएं कि वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज आपको अपने साथी के साथ कुछ निजी और अंतरंग समय मिल सकता है। आपकी ऊर्जा आपको काफ़ी उत्साही मनोवृत्ति में रखेगी। आप पिछले कुछ समय से व्यायाम का अभ्यास नहीं कर पा रहे थे और इस कारण काफ़ी बेचैन महसूस कर रहे थे। आज वही सब शुरू करने के लिए अच्छा दिन है। आप स्वास्थ्य को अपनी जीवन शैली का एक अंग बनाना चाहते हैं और आज आप इसके लिए प्रयास शुरू करेंगे। आज आपको छोटी-मोटी चोट लग सकती है, तो आप थोड़ा सा सावधान रहें। आज आपका भाग्यांक होगा तीन, शुभ रंग आपका हल्का हरा होगा और आज आप जरूरतमंद लोगों को भोजन खिलाएं, आपके लिए लाभकारी होगा। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों का दिन अच्छा रहेगा। कुछ बड़ी चीजें आपके कार्यक्षेत्र में आपका इंतजार कर रही हैं। आपको कुछ समय अपने कार्य के प्रति प्रशंसा नहीं मिल रही थी और पूरी तरह से आज यह सब गायब हो जाएगा और आपको उच्च वेतन और अधिक भत्तों के साथ एक दूसरी जगह नौकरी मिल सकती है जो आपकी सोच से परे थी। हालांकि इस नौकरी के लिए आपको स्थान परिवर्तन भी हो सकता है, इसीलिए इस निर्णय पर विवेकतापूर्ण विचार करें और परिवार के अन्य सदस्यों की राय को भी इसमें शामिल करें। आज आप सामाजिक होने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन आप ऐसे किसी आदमी की ओर आकर्षित होंगे जिसकी प्राथमिकताएं और रुचियां आपसे मेल खाती हैं। इस नई रोमांटिक साथी के साथ आप बेहद खुश महसूस करेंगे। हालांकि कुछ समय के बाद आपको यह सब बकवास भी लगने लगेगा और आप इससे बाहर आना चाहेंगे। अभी अकेले होने के इस दौर में अपने पार्टनर को प्यार करने के लिए बेहतर तरीकों के बारे में सोचें। आज इस बात की भी संभावना है कि आपको साझे प्रयोग की किसी चीज़ से त्वचा का संक्रमण हो जाएगा, इसीलिए अपने नहाने धोने तथा साफ सफाई की चीज़ों को ध्यानपूर्वक अलग तथा साफ सुथरा ही रखें। दरअसल अब आपको अच्छे स्वास्थ्य के लिए अतिरिक्त साफ सफाई रखनी होगी। आज आपका भाग्यांक सात है, शुभ रंग आपका केसरिया होगा और आज आप पीपल वृक्ष में जल चढ़ाएं, आपके लिए लाभकारी होगा। सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों का दिन आज अच्छा रहेगा। अपनी योजनाओं में अमल लाने का आज बहुत अच्छा समय है। नई योजनाओं भी जल्दी ही कामयाब होंगी। हालांकि दोस्तों के साथ मजे करने और थोड़े मनोरंजन के लिए भी अच्छा समय है, इसीलिए शाम को सामाजिक गतिविधियों में भी शामिल होने की योजना बना सकते हैं। अफवाहों से बचें और आनंद उठाएं।
व्यावसायिक कौशल में तेजी आएगी और आप एक मजबूत भावना के साथ पेशेवर दौड़ में वापस स्थापित होंगे। आपको अपने पद और आय को एक समान या बढ़ाने का अवसर भी प्राप्त होगा। अभी तक आप अपने कार्य और पद की तुलना में काफी अल्प आय प्राप्त कर रहे थे। आप अपने पार्टनर या अपने संबंध के बारे में चिंतित हो सकते हैं, लेकिन आज से ही स्थिति स्पष्ट होनी शुरू हो जाएगी। आपकी सेहत काफी अच्छी लग रही है। आज अपना मनपसंद खाना खाकर आनंद लें। शराब पीकर गाड़ी चलाने से बचें। कोई अप्रत्याशित तथा अचानक नुकसान होने की आशंकाएं बन रही हैं। इसी प्रकार से कामों में या नौकरी में भी बहुत अधिक सावधान रहें। आज आपका भाग्यांक होगा तीन, शुभ रंग हल्का नीला और आज आप बंदरों को केले खिलाएं, लाभकारी होगा। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों का दिन आज अच्छा रहेगा। आप एक पारिवारिक व्यक्ति हैं और पारिवारिक मूल्यों की ही आपकी सफलता का स्रोत है। आज भी शुभ की शुरुआत आपके घर से ही होगी और आपको नई कामयाबी दिलवाएगी। आप विशेष लय में हैं। आज का दिन सार्थक होना मुश्किल समय में भी आपकी मुस्कान और हौसला बनाए रखेंगे। आपकी पॉजिटिव दृष्टि आपको औरों से अलग मुकाम पर ले जाएगी। काम के प्रयोजन के लिए आप यात्रा कर सकते हैं। आपको कहीं ना कहीं यह महसूस होना शुरू हो गया है कि किसी के साथ रोमांटिक तरीके से जुड़ने में दिक्कतें ज़्यादा हैं और संतुष्टि कोई नहीं है। फिर भी आपकी ज़िंदगी में कोई एक अलग सा व्यक्ति आने वाला है जो दोबारा एक बार फिर से आपको सोचने पर मजबूर करेगा। आपको निराशा ना होने दें, सब्र का फल आपके लिए मीठा रहेगा और सब्र रखने से आपको एक ज़रूर बहुत ही अच्छा फल भी प्राप्त होगा। स्वास्थ्य के लिहाज से अपच से जुड़ी समस्याओं से परेशान हो सकते हैं, लेकिन आपको यह समझना होगा कि वास्तविक समस्या आपके पाचन तंत्र की नहीं बल्कि उस तनाव तथा चिंता के कारण की है जिससे आप जूझ रहे थे। आज आपका भाग्यांक होगा एक, शुभ रंग आपका हल्का गुलाबी होगा और आज आप गाय को गुड़ खिलाएं, आपके लिए लाभकारी होगा। तुला राशि। तुला राशि के जातकों का दिन अच्छा रहेगा। आप अपनी समस्या को सुलझा लेने की कुशलता से सबको अचरज में डाल देंगे। सहकर्मी आपसे प्रभावित होंगे और आपका आत्मविश्वास देखने लायक होगा। आपको एक नया काम मिलेगा। खुश रहें और अपनों के साथ अपनी खुशी को बांटें। आज कोई दोस्त मिल सकता है। दिन कुल मिलाकर मजेदार रहेगा। जो किसी भी स्वास्थ्य से संबंधित व्यवसायों में हैं, डॉक्टरों, नर्सों, चिकित्सा अस्पतालों, प्रशासकों और यहाँ तक कि मेडिकल छात्रों के सफलता के लिए आज का दिन उपयुक्त है। अगर आप किसी विशेषज्ञ से परामर्श ले रहे हैं तो इस सलाह को मानें, क्योंकि ये आपके पेशेवर जीवन के लिए इस समय बहुत ही प्रशंसनीय होगा।
आज आप अपने साथी के बारे में कुछ नया जान पाएंगे और इस नई जानकारी की वजह से आपको एक बड़ा आश्चर्य हो सकता है। हर रोज एक कप कॉफ़ी आपके दिल के लिए बहुत अच्छी है। मुलेठी की चाय भी फायदेमंद रहेगी, इससे आपके पेट की स्थिति ठीक हो जाएगी। अगर आप पेय पदार्थ जैसे कि चाय, कॉफ़ी आदि की मात्रा बढ़ाते हैं तो आपको पानी की मात्रा भी बढ़ानी चाहिए। आपके शरीर में सभी अंग सुचारू रूप से काम करने चाहिए। आज आपका भाग्य अंक होगा पाँच, शुभ रंग आसमानी और आज आप पीपल वृक्ष के नीचे कच्चे तेल का दीपक जलाएं, लाभकारी होगा। वृश्चिक राशि, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज कोई अप्रत्याशित और काफी दबाव वाला काम मिलेगा, लेकिन आप चिंता ना करें, आप आसानी से इसे पूरा कर लेंगे और आपको सबकी प्रशंसा मिलेगी। ऐसा हो सकता है कि घर पर अचानक बहुत सारे मेहमान आ जाएं या बॉस आपको अंतिम समय पर कोई इम्पोर्टेंट काम सौंप दे। स्थिति चाहे जो भी हो, आप बहुत अच्छे से संभाल लेंगे। आपके भावनात्मक व्यवहार की वजह से आपका कार्य गंभीर रूप से प्रभावित हो रहा है। अपनी इस संवेदनशीलता का आसपास के अन्य लोगों के प्रति समानुभूतिक रहकर इसका लाभ आप उठा सकते हैं। प्रेम से ओतप्रोत होना चाहते हैं और आज के दिन आप अपने साथी के साथ साझा करने के लिए योजनाएं बनाएंगे, लेकिन अन्य प्रतिबद्धताओं के चलते आज आप रोमांस और प्यार से दूर रह सकते हैं। समय के अभाव के कारण आपको प्रेम प्रसंगों से दूर होना पड़ सकता है। इस समय आपको अपने मन की बात सुननी चाहिए और आप पिछले कई दिनों से इसे नज़रअंदाज करते आ रहे हैं कि आपका दिमाग आपको क्या कहने की कोशिश कर रहा है, ताकि कोई आपको वहमी ना समझ ले। लेकिन अगर आप अपने दिमाग को थोड़ा सा खोलें तो पाएंगे कि यह असंभव नहीं है। यह जो भी है हमेशा से है, आपको यही करना था। आज यह पक्का हो जाएगा कि आप अपने दम पर आराम से सब कुछ कर सकते हैं। जैसे कि आप अपना पहला निर्णात्मक कदम उठाएंगे, आपका सारा मानसिक तनाव भी खत्म हो जाएगा। आज आपका भाग्य अंक रहेगा दो, शुभ रंग सिंदूरी होगा और आज आप हनुमंत आराधना करें, आपके लिए लाभकारी होगा। धनुराशि, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज आप खुद को उलझन में फंसा हुआ महसूस करेंगे। अपना भला चाहने वाले लोगों से उन चीज़ों के बारे में खुलकर बात करें जो आपको परेशान कर रही हैं। अनिश्चितता के बादल एक सप्ताह में छट जाएंगे। किसी परिजन या अंतरंग दोस्त का साथ मिलेगा और आज आपको जांच परख कर निवेश करना है, क्योंकि ये अवसर लघु समय के लिए है। अगर आप अपने लिए घर खरीदने की सोच रहे हैं तो आपको अच्छे प्रस्ताव मिल सकते हैं। अपने इस चीज़ के लिए जो वित्तीय रणनीति बनाई थी उनका फल अब आपको मिल सकता है। आज कुछ पारिवारिक क्रियाकलापों के लिए बिल्कुल समय उपयुक्त है। अपने बच्चों को बॉल गेम के लिए या फिर म्यूजियम, पार्क या कहीं आप लेकर जा सकते हैं। अपने माता-पिता या भाई-बहनों के लिए भी आप साथ में समय बिता सकते हैं।
शाम का समय रोमांस के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन आपको इसके लिए कोई बड़ी पार्टी रखने की बजाय अंतरंग सी मुलाकात रखनी चाहिए। अब पारिवारिक जिम्मेदारियां आपकी प्राथमिकता बनेंगी। साथ ही अनुशासन अच्छे स्वास्थ्य की कुंजी है। आप अब व्यायाम भी कर रहे हैं, लेकिन आपका तरीका ठीक नहीं है, इसीलिए आपको इच्छित परिणाम प्राप्त नहीं हो रहे। आपको इन सब से अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए एक निश्चित रूटीन बनाना होगा, तभी आपको इन सब का लाभ मिल पाएगा। आज आपका भाग्यांक होगा सात, शुभ रंग आपका रंगीन होगा और आज आप हनुमान चालीसा का पाठ करें, लाभकारी होगा। मकर राशि। मकर राशि के जातकों का दिन आज अच्छा रहेगा। आज चलते हुए सावधान रहें, हल्की खरोचें आ सकती हैं और ना चाहते हुए भी आप किसी करीबी को बातों बातों में नाराज कर सकते हैं। आज केवल अपने काम से ही मतलब रखना उपयुक्त रहेगा। अच्छी तरह से अपने क्षेत्र में स्थापित हैं, पर आज आप अपने काम में बेचैनी महसूस कर सकते हैं। किसी चीज़ को लेकर आप में असंतोष की भावना आज आपको परेशान कर सकती है। हालांकि अभी अपनी नौकरी छोड़ने का कदम बेवकूफ़ी भरा होगा। ये क्षणिक भावनाएं हैं जिससे आप गुमराह हो सकते हैं। आपको अपने पार्टनर के धीरज की परीक्षा नहीं लेनी चाहिए। वो आपकी कई बातों को लंबे समय से सहन करते आ रहे हैं और आपको खुश करने की कोशिशों पर भी आपके ठंडे मिजाज के बावजूद आपसे अच्छा व्यवहार करते रहे हैं। अगर आपको एक बार कुछ बुरा लग भी गया तो उन्हें माफ़ कर दें। आप इतना ऊर्जावान महसूस कर रहे हैं कि पिछले लंबे समय से कोई मेहनत का काम ना करने के बावजूद आप दौड़ या जिम के लिए जा सकते हैं। आपकी शारीरिक फिटनेस जीवन में सभी क्षेत्रों में आपको एनर्जी दिखाएगी, क्योंकि आप पॉजिटिव ऊर्जा और विचारों से भरे हुए हैं। आज आपका भाग्यांक है तीन, शुभ रंग आपका ग्रे होगा और आज आप बहते हुए जल में तीन मुट्ठी उड़द प्रवाहित करें, लाभकारी होगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों का दिन आज अच्छा रहेगा। पिछले कुछ समय से अपनी जिम्मेदारियों से बचना चाह रहे हैं। आज का दिन आपके उन सब कामों के लिए बहुत अच्छा है। आपको अपने कामों को पूरा करने के लिए इच्छा शक्ति, अनुशासन और एकाग्रता से काम लेना होगा। जिस काम की आप अच्छी खासी योजनाएं बनाए हुए हैं उसे सफलता में बदलने के लिए अपनी पूरी ऊर्जा को उसमें लगा दें। आपका व्यवहार आज याद रखने योग्य होगा। अपने लाभ के लिए इसका प्रयोग करें। लोगों से मिलें एवं उनके पॉजिटिव बातचीत करें। एक पॉजिटिव शरीर की भाषाएं बनाए रखें। यहाँ से एक नया अवसर अंकुरित हो सकता है।
एक नई परियोजना शुरू करने के लिए एक अच्छा समय है। आप अपने संबंध में एक बहुत ही नाजुक मोड़ पर खड़े हैं और आज आपकी सोच विचार में असामान्य स्पष्टता रहेगी। आप भावनाओं में बहे बिना बिल्कुल साफ सोच पाएंगे कि आप फिलहाल कहाँ हैं और यहाँ से आपको कहाँ जाना है। अपने शरीर के स्थान पर अपने मन को पुष्ट बनाने के बारे में सोचें। आप खुद को शारीरिक रूप से तो स्वस्थ रखते ही हैं, लेकिन इस प्रक्रिया में आप मन का ध्यान रखना भूल जाते हैं, जो बहुत परिश्रम करता है। इसीलिए आराम करें और कुछ ऐसी मनोरंजन क्रियाकलापों में भाग लें जिससे आपका मन भी तरोताज़ा महसूस करे। आज आपका भाग्यांक होगा पाँच, शुभ रंग आपका ब्लू होगा और आज आप पीपल वृक्ष में जल चढ़ाएं, लाभकारी होगा। मीन राशि। मीन राशि के जातकों का दिन अच्छा रहेगा। आप अपनी सक्रिय प्रवृत्ति के कारण एक बिजनेस डील हासिल करने में कामयाब होंगे। कोई आपसे प्रोत्साहन चाहता है, उसके मेंटर बन जाएं। अपने करीबियों के साथ अच्छा वक्त गुजारें। आज आपके सितारे आपके कार्यस्थल पर प्यार की ओर संकेत कर रहे हैं, अत्यंत सावधान रहें। एक गुप्त काम आपके और आपके साथी के बीच दरार पैदा कर सकता है। आप अपने साथी को गोपनीयता के कारणों को समझाने की कोशिश करें और वे आपका समर्थन करेंगे। आपका वित्त बढ़ेगा और उसमें संतुलन रहेगा। आप किसी अलग संस्कृति या किसी दूसरे देश के रहने वालों के प्रति आकर्षित हो सकते हैं। आप इस आदमी के लिए काफी उत्सुक और भावनात्मक महसूस करेंगे। पिछले कुछ दिनों से आप जिन छोटी मोटी तकलीफों से परेशान थे वे सब आज ठीक हो जाएंगी, लेकिन वे अपने पीछे थकान की एक ऐसी फीलिंग छोड़ जाएंगी जिससे उबरने में आपको कई दिन लग जाएंगे। अधिक स्वस्थकर जीवन शैली पर अपना फोकस करें, एक्सरसाइज करना शुरू करें और खाने में अधिक स्वस्थकर विकल्प शामिल करें। अपनी डाइट को संतुलित रखें। स्वास्थ्य समस्याओं के लिए घरेलू उपाय भी अपनाएं। आज आपका भाग्यांक रहेगा सात, शुभ रंग आपका रहेगा गुलाबी और आज आप हनुमान चालीसा का पाठ करें, लाभकारी रहेगा। मित्रों, इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट में अपना सुझाव अवश्य दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय श्री राम।